नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है एस्ट्रोलॉजर sachin sikka. हम बात करने वाले हैं वृषभ राशि के साप्ताहिक राशिफल की। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। ये सप्ताह आपके लिए क्या कुछ लेकर आ रहा है, कितनी खुशियाँ लेकर आएगा, कितनी सावधानियाँ लेकर आएगा, आपका वैवाहिक जीवन, आपका प्रेम संबंध, आपकी शिक्षा, आपकी उच्च शिक्षा, घर परिवार में बड़े बुजुर्गों से कितना आपको समर्थन मिलेगा, कितना आपको प्यार मिलेगा, कितना आप लोग एक दूसरे के करीब आएंगे वैवाहिक जीवन में, प्रेम संबंध में, कितना दिलों के बैर मिटेंगे, ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा ताकि आप आने वाले सात दिनों को अच्छी तरीके से प्लान कर सकें। शुरुआती दिनों में चंद्रमा मिथुन राशि में द्वितीय भाव में, केतु कन्या राशि में पंचम भाव में, शुक्र तुला राशि में छठे भाव में, सूर्य और मंगल वृश्चिक राशि के हैं सप्तम भाव में, बुध जो है वो धनु राशि के होंगे, धनु राशि में होंगे अष्टम भाव में, और शनि जो, जो है कुंभ राशि में होंगे दशम भाव में, और राहु मीन राशि के होंगे ग्यारहवें भाव में, बृहस्पति मेष राशि के बारहवें भाव में। यह है ग्रहों की गोचरीय व्यवस्था। अगर देखा जाए मोटा माटा तो एक तारीख से तीन के मध्य में समय धनदायक होगा, कीर्तिदायक होगा, लाभदायक होगा, आपको चारों तरफ से लाभ होगा। आप में गजब का आत्मविश्वास होगा जिसके बल पर आप मुश्किल से मुश्किल काम भी आसानी से कर लेंगे। अविवाहित लोगों को विवाह के प्रस्ताव प्राप्त होंगे, आसानी से सभी काम होते चले जाएंगे। आपने जो योजनाएं बनाई हैं, जो प्लानिंग्स बनाई हैं, वो पूरी होती हुई नजर आएंगी। उन योजनाओं पे आप अमल करते हुए नजर आएंगे। हर परिस्थिति के लिए आप तैयार रहेंगे। हर मुसीबत के लिए आपके पास एक हथियार होगा। हर मुसीबत से, हर परेशानी से लड़ने के लिए आपके पास हथियार होगा। चार से छः के मध्य जो आपके विरोधी हैं, जो आपके शत्रु हैं, जो आपको पसंद नहीं करते, वो आपकी टांग खींच सकते हैं, कुछ आपके खिलाफ षड्यंत्र रख सकते हैं, सावधान रहिएगा। कुछ सरकारी परेशानियां भी आ सकती हैं, जैसे इनकम टैक्स का कोई आपका लेन देन हो, जीएसटी में कोई आपकी हेर फेर हो या आपने समय से नहीं भरी, ऐसी कुछ समस्याएं आ सकती हैं। कुछ और समस्याएं भी आ सकती हैं, किसी का उधार देना है नहीं दिया, क्रेडिट कार्ड का बिल नहीं भरा समय से, या बनते बनते कामों में रुकावट आ जाए, ऐसी समस्याएं आएंगी चार से छः के बीच में। किसी के बहकावे में नहीं आए। आप अपने स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखें। सर्दी चल रही है कई जगहों पर देश के, तो वहाँ पर सर्दी का आपको प्रकोप झेलना पड़ सकता है, बुखार इत्यादि हो सकता है। व्यापार में थोड़ी सी पकड़ ढीली रहेगी। सात तारीख को समय अनुकूल है, विद्यार्थियों का मन भी पढ़ाई लिखाई में लगेगा। आप अपना सौ प्रतिशत देंगे हर एक काम में। वृषभ राशि वालों के लिए यह सप्ताह अच्छा कहा जाएगा। थोड़ा भागदौड़ रहेगी, आप छोटे-छोटे कामों के लिए भी आपको भागना पड़ेगा, मेहनत आपको थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी। मन में कुछ चीज़ों को लेकर थोड़ी सी अप्रसन्नता रहेगी कि जितनी मेहनत करी, जितना सब कुछ किया, उतना मिला नहीं।
सप्ताह की शुरुआत में मौसमी बीमारी से आपको दिक्कत हो सकती है, शरीर में परेशानी हो सकती है, कोई कष्ट शारीरिक झेलना पड़ सकता है और अ, क्या कहते हैं, किसी बड़ी चीज़ की खरीदारी करने में आपके पैसे ज़्यादा लग सकते हैं। देखा जाए तो यहाँ पर जो ग्रहों की स्थिति है वो ये कहती है कि सूर्य मंगल वृश्चिक राशि के सप्तम भाव में होंगे तो वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा तनाव आ सकता है, पति पत्नी के बीच में टेंशन हो सकती है, प्रेमी प्रेमिका के बीच में बहसबाजी, तुरंत मिजाजी भी हो सकती है और स्किन के रोग भी आपको परेशान कर सकते हैं, जैसे दांत खात, खुजली। राहु मीन राशि के ग्यारहवें घर में होंगे तो कहीं ना कहीं से धन का आवक बना रहेगा, धन आता रहेगा, पैसा आता रहेगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। पंचम भाव में शुक्र तुला राशि के हैं तो शुक्र का तुला राशि में छठे घर में बैठना कहीं ना कहीं थोड़ा सा जीवन साथी से मनमुटाव को दिखाता है या एक दूसरे से बात ना बनना, ऐसा भी हो सकता है। कोई चीज़ आप कहें, वो कुछ कहें, आप कुछ कहें, ऐसी बहसबाजी भी हो सकती है। अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो ये सप्ताह आपके लिए अच्छा है, थोड़ी-थोड़ी आपको चिंता करने की आवश्यकता है। शनि कुंभ राशि के हैं, दशम भाव में बैठे हैं तो कर्म में परिवर्तन लेकर आएंगे, नौकरी में परिवर्तन, नौकरी में प्रमोशन, नौकरी में इंक्रीमेंट आपको दे सकते हैं, क्योंकि षष्ठ नामक पंच महापुरुष योग का निर्माण कर रहे हैं। तो आपके घर में कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं आप, कोई घर खरीदना चाहते हैं, कोई वाहन खरीदना चाहते हैं तो उसका लाभ मिलेगा। बस माता जी की सेहत का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो कुल मिलाकर ये देखा जाए तो ये समय शानदार है आपके लिए। बस ध्यान इस बात का रखना है कि कहीं आपका बजट ना बिगड़ जाए, खर्चे ज़्यादा ना हो जाए। आपके जो शत्रु हैं, आप भी जानते हैं कि ये हमारे शत्रु हैं, इनसे हमारी कम बनती है, तो उनसे आपको थोड़ा सा विरोध झेलना पड़ सकता है। वो आपके कामों को बिगाड़ने की कोशिश करेंगे, आपकी अच्छी छवि को बिगाड़ने की कोशिश करेंगे। घर परिवार में आपके जो परिवार के लोग हैं उनकी कान भर सकते हैं, बाहरी लोग आकर आपके परिवार में फूट डाल सकते हैं, गलतफहमी पैदा कर सकते हैं रिश्तों में, जिसके कारण आपकी दूरी अपनों से हो जाएगी। तो ऐसे लोगों की बातों में नहीं आना है। सप्ताह के उत्तरार्ध में आपकी वाणी और व्यवहार पर आपको बहुत ज़्यादा नियंत्रण रखने की आवश्यकता होगी, क्योंकि लोगों की कही सुनी बातों में आकर आप दूसरों का गुस्सा घर वालों पर या अपने कार्य क्षेत्र में अपने जूनियर पर उतार सकते हैं, जिससे दिक्कत हो सकती है। भूमि भवन वाहन से जुड़े हुए कोई भी मामले हैं तो उसमें अपनी पॉकेट को देखते हुए खर्चा करें। ऐसा नहीं कि करना है एक लाख और कर दिया दो लाख, तो दिक्कत हो जाएगी। किसी भी कागज़ पर बिना पढ़े हुए हस्ताक्षर ना करें। किसी भी काम में किसी तीसरे व्यक्ति की दखलंदाजी को ना लेकर आए, वरना तीसरा व्यक्ति आग लगाकर चला जाएगा। और प्यार इश्क मोहब्बत के मामलों में तो तीसरा व्यक्ति आपका घर उजाड़ सकता है, आपका रिश्ता उजाड़ सकता है। जीवन साथी की सेहत को लेकर भी थोड़ी सी चिंता आपकी बनी रहेगी।
कुल मिलाकर 60% अच्छा है ये सप्ताह, थोड़ी सावधानियां हैं लेकिन लाभ भी है। भगवान शिव की आराधना करना, शिव जी का मंत्रों का जाप करना आपके लिए बहुत शुभ है। हनुमान चालीसा पढ़ते रहिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करिए। हो सके तो किसी निर्धन या किसी गरीब व्यक्ति को आप इस सप्ताह में भोजन करा दें दिन के समय, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। उसको भरपेट भोजन कराएं और कुछ भोजन उसको अपने घर वालों के लिए भी दे दें, बीवी बच्चों के लिए, जिसके लिए भी। ये करने से आपको काफ़ी राहत मिलने वाली है। और हनुमान चालीसा पढ़ते रहें, शिव जी की आराधना करते रहें और गरीब, किसी गरीब, देखिए भिखारी को नहीं, किसी मेहनती लेकिन काम करने वाले व्यक्ति को खिलाइएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। जो मेहनती हैं, काम कर रहे हैं लेकिन फिर भी उनका पूरा नहीं पड़ता, ऐसे वजह से कोई मजदूर है उसको खिलाइएगा तो और बेहतर रिजल्ट आपको मिल जाएंगे और आपके करियर में तरक्की हो जाएगी। अगर आपको बहुत ज़्यादा तरक्की चाहिए, जीवन में खूब पैसा चाहिए, तो आइए मैं बताता हूँ आपको खूब सारा पैसा कैसे मिल सकता है, आइए जानते हैं। और अगर आपके पास आपकी जन्म कुंडली नहीं है या अपनी, आप अपनी जन्म कुंडली की जांच कराना चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। अब जानते हैं कि आपको बहुत सारा पैसा कैसे प्राप्त होगा। आप सभी लोगों को यही प्रश्न सता रहा होता है कि हमारी किस्मत कब चमकेगी, कब हमारे पास पैसा आएगा। देखिए, जिसके पास जन्म कुंडली नहीं है, जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है महंगे रत्न पहनने के लिए, जिसको कम समय में कम खर्चे में माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना है, तो वो व्यक्ति इस पायराइट पत्थर को पहन ले। यकीन मानिए, ये पत्थर आपके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि ले आएगा। ये पत्थर का सिर्फ एक ही काम है, आपको सफलता दिलाना, आपको सफलता दिलाना और आपको सफल बनाना। जब आप सफल बन जाएंगे तो पैसा आपके पास आएगा और पैसे को बहुत तेजी से ही आपकी तरफ खींच कर ले आएगा। इस पत्थर को लेने के बाद आपके पास इतना पैसा होगा कि आप गाड़ी खरीद सकते हैं, अपना घर बना सकते हैं, बच्चों की अच्छी पढ़ाई कर सकते हैं, अपनी पत्नी, अपने बच्चों, अपने परिवार का सुख जो है वो उनको दे सकते हैं, बढ़िया शॉपिंग कर सकते हैं, बढ़िया घूमने फिरने जा सकते हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ों के लिए पैसा चाहिए और ये पत्थर ही आपको पैसा देता है। इस पत्थर को लेने के बाद अपने बूढ़े माँ-बाप की आप सेवा कर सकते हैं, उनकी ज़रूरतें पूरी कर सकते हैं, आप अपनी ज़रूरतें पूरी कर सकते हैं। तो ये पत्थर आपको सुख देगा। ये पत्थर अगर आपके पास होगा तो आपकी इनकम बढ़ेगी, माँ लक्ष्मी आपके पास आएंगी तो आप शादी करेंगे बढ़िया घर में, उच्च कुल में शादी होगी, फला फूला परिवार होगा। हर तरीके से ये पत्थर आपको खुशियाँ देगा, क्योंकि ये दुनिया अमीरों की है और आपको भी अगर अमीर बनना है, ये सारी चीज़ें जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये सब कुछ चाहिए तो इसे खरीदिए, पहनिए और जीवन में सफल हो जाइए। कुछ लोग कहते हैं कि पंडित जी आपने क्यों नहीं पहना, तो मैं ये कहूँगा आपने तो सिर्फ इतना बड़ा पहना है, मेरे पास तो दो किलो का पड़ा हुआ है, मेरे ऑफिस में आके देख लीजिएगा, और गले में भी पहना हुआ है। आप अपनी जो पैसा होता है लोगों को दिखाते थोड़ा ना हो, तो ये पत्थर आप अपने गले में पहनिए, अपनी तिजोरी में रखिए, माँ लक्ष्मी जरूर आपके घर में आएंगी और बहुत तेज़ी से आएंगी और रोज़ आपके घर में दिवाली होगी। एल सिक्स इसका कोड है, पच्चीस सौ रुपये इसकी कीमत है। तो पच्चीस सौ रुपये पे करिए और ले जाइए माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद। दिए गए नंबर पे आप WhatsApp करें या फिर कॉल करें।